दोस्तों कि आपको पता है कि आपके आधार कार्ड के उपर आपकी नाम पे कितना सिम आज की डेट में चल रहे हैं आपको फ्रोड से बचाने के लिए टेलिकम रेगुलेटरी ऑफ इंडिया जिसको ट्राई का जाता है उसने एक वेबसेट यहां पे लॉंच किया है जिसका नाम है टैफकॉप आप इसके अंदर लॉग इन करने के बाद आपको यह पता चल जाएगा कि करेंट्ली आपके नाम परटॉर्टल का उस पे आप लोग-इं कर लिजाए एक लिए उसको ऑपन कर लिजिए देखिए दोस्तों यहां पे इसके ओम पेज ओपन हो चुका है यहां पर आपको simply आपका मोबाइल नमबर एंटर करना पड़ेगा रोस पे को टी पी जाएगा और उस मोबाइल नमड जिस आधरकड के साथ connected है उसे related जितने भी उसे collected जितने भी mobile SIM चल रहे हैं यहां पर आपको सोग कर दिया जाएगा और यहां पर नीचे आपको बताया चाहरा है कि यह जो पोर्टल है इसका main मकसद क्या है और यहां पर क्या-क्या इसके जरी आप काम कर सकते हो देखो यहां प दोस्तों तो काफी सारे data यहां पर हर एक स्टेट का यहां पर ट्राई अगर स्यार किया होगा वी तक टैप के साथ तो आपका data मिल जाएगा और दिरे दिरे आपका data थोड़ी दिन में लोड हो जाएगा दोस्तों अभी हम यहां पर mobile नमर इंटर करने के बाद और टी बी के कि देखे दोस्ते हैं पर हम जैसा ही ओटी बी डाल के वैलिडेट किये हैं आप हमें list of mobile numbers इस id पर क्या-क्या चल रहे हैं यहां पर दिखाए देगा और इस id पर मेरा दो ही mobile नमर चल रहे हैं इसमें मैं जो करेंटले एक यूज कर रहा हूं और एक जो मेरो को required नहीं है अग आपको not required पर क्लिक करके नीचे report पर क्लिक करना पड़ेगा और अगर आपके नाम पर कोई और इस number को चला रहा है जैसे this is not my number यहाँ पर आप यह report भी कर सकते हो तो आपको जैसे चाहिए जैसे मेरे को यहाँ पर यह निसी चाहिए नहीं पहले से था लेकिन बंद हो चुका है तो यहाँ पर में not required करना यहाँ पर जिसके नाम पर से में नाम डालना पड़ेगा तब जागे यह आगे process होगा और आप जैसे report पर क्लिक करोगे तो आपको एक reference number यहाँ पर दे दिया जाएगा जिससे हम future में इस reference की मदद से track करेंगे कि हमारा जो request था pending है या process हो चुका ह यहाँ पर देखिए दोस्तों जहाँ पर आपको ट्राक अब लिक कैंसल की option आ रहे हो आप आप reference number को डाल दीजिए और यहाँ पर आपको सब्सक्राइब कर दिया जाएगा कि आपकी जो request है वो process में है या process हो चुका है तो इसको यूज़ करते हैं अगर आपकी नाम पर कोई fraud मोबैल नम्बर यूज़ हो रहा है तो उसका आप रोख सकते हो बंद कर सकते हो यह बहुत बड़ा अच्छा decision है ट्राइग की तरफ से थैंक्स पूर वेचिंग लव यू अल